और मान्निय सदस्गर्ण जय जगन्नात नौगठीत सत्रवी बिदान सभा के पर्थम सत्र में आप सभी को संबोधित करते वे मुझे अपार हर सियोंगर कानभा हो रहा यह त्यन प्रसंता का विशा है कि सत्रवी बिदान सभा के चुनाओ सांतिपुन डंग से संपन हुआ मैं आसा करता हूँ कि सभी निर्वाचित बिदाय कुरिसा के चोमुकी विकास से संबन्दित मुद्दो को परभावसाली डंग से रखकर परदेश के स्वरंगिन विकास में अपना सयोग सयोग देंगे मैं सभी मान्य सदसों का हारदिक स्वागत करता हूँ हारदिक अभिनन्दन करता हूँ मेरी सरकार का या पर्यास होगा कि समाज का हर वर्ग राज की विकास की परकिरिया से समान रुप से जुड़े और हम सब की सम्मलित सिज़ादात्मक पुर्जा इस राज के उठान के पर्तिस समर्पित हूँ मैं आविश्वास दिलाता हूँ कि मेरी सरकार उरिशा राज की संपून जन्ता के हित्मे को सर्वपरी मानते वे निश्पच नीतियों पर चलेगी मेरी सरकार सहीदों के त्याग और बल्दान को हिड्या में आत्मसाथ करते हुए द्वेश, घेना, अहंकार, परतिस्वोत से दूर रहने का प्रण लेकर कार करेगी उरिशा अस्मिता को केंडर में रखकर सज़क तटपर, स्वच, पारदर्सी और संवेधन सेल परसासन के माद्यम से राज की परगती को उच सिखर पर ले जाने के लिए संकल्पी थे इवाओं को रोजगार, किसानों को हर समय साहता, माहिलाओं का ससक्ति करन, दलीतों और अदिवासियों के संवेधानिक अधिकारों, एवं सुरक्षा, कौचों की रक्षा, भूमीनों को भूमी, खेतियर मजदोरों की साहता, तथा दुर्भावना अधारित कानुनी उलजन से दलीत, अदिवासियों और संख्यों को यों गरिवों को मुक्ती देना मेरी सरकार की प्रात्मिक्ता में सामिल होना। स्वरगे कमला दास, विदान सवा के सभी पूर सदसों, स्वरगे भी सुग्यान कुमारी देव, स्वरदी आदित माड़ी, पदमिसरी पुरुसकार विजेता, स्वरगे कमला पुजारी, पुरिशा पुलिस के पूर कंस्टेबल स्वरगे हिमान सु सेखर, रद के अमर, आत पुलिकत आत्माओं के सुक, संतप्त परिवारों के परती अपनी गहरी संदेना प्रगट करती है। के लिए मद्दान दिया है। पुरिशा के गटन की सताब्दी के करीब पहुंसते हुए मेरी सरकार बरस दोजार च्छतिस तक एक बिक्सी तुरिशा बनाने के आकांचा रखती है। एक ऐसा राज जहां किसान समरीद हो, यवाओं को रोजगार मिले और महलाएं ससक्त हो, इसलिए प्रतेक पहलों में क्रिशक, सर्मिक, जन जाती, इवा सक्ती, अन्यदाता और नारिश सक्ती को प्रात्मिक्ता दी जाएगी। स्वास्त सिवा में निवेश करने और नवाचार तथा नए उक की तकनीक को बढ़ावाद देने के मामले में पुर्वी भारत का पावराऊस बने। मेरी सरकार की मुक्ष प्रात्मिक्ता यवाओं के लिए रोजगार के आउसर पैदा करना। बर्स दोहजार सहितालिस तक विक्सित भारत के राष्टे डिष्टकोन के अनुरूप मेरी सरकार एक विक्सित उडिशा के मात को पाचानती है। जो अमरीत काल में राष्ट की परगती को देते हुए विकास का इंजन बन सकता है। हमारे आराध्य परबूसरी जगानात कैसिरबाद और लोगों के समर्थन से मेरी सरकार 24 गंटे काम करने के लिए परतिबद्ध है। और हर उडिशा के सपनों और अकांचाओं को पूरा करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ेगी। चुकि मेरी सरकार उडिशा के लोगों से किये गए अपने वादों को पूरा करने के लिए डिर्ड थी। इसलिए उसने सपत गरं समारों के तुरन बाद पहली कैवनेट बैठक बुलाई और घोसना पत में किये गए चार महत्पुन वादों को पूरा करने का संकल पूरी में सरी जगनात मंदिर के साभी चार दौरों को फिर से खोलना सरी जगनात मंदिर तिर्थ हस्तल के विकांस कारियों की सुरक्चा और रख रखाओं के लिए पांसो को रुपिय की एक कोस नीदी का निर्मान करना राज में समरीद क्रिशक नीती का करवायन जिसके तहट खरीफ और रभी दोनों में धान की खरीद की दर तीन अजार एक सो एक उर्पिय परती कुंटल होगी और सुबद्रा योजना का करवायन पर्भू जगनात हर उरिशा की पैचान सिरी जगनात संस्कृति का मूल भी से सवर भौमिक भाय चारा है मेरी सरकार सिरी जगनात संस्कृति और उरिशा असमिता के मात्र को स्विकारती है हमारे सासन के एजेंडे में उरिशा का गवराव केंदरिय मुद्दा मेरी सरकार के परती उरिशा के लोगों द्वारा ब्यक्त विश्वास के अनुरूप उरिया संस्कृति को मजबूत करने और बढ़ावा देने के लिए पूरी विमंदारी से परियास किया जाएंगे लोगों को रुजगार देता है तता जी एजडी पी में लगबग 20% का योगदान देता है का मुद्पादक्ता आ परत्यासित बरसा पर निर्वरता फसल कटाई के बाद होने वाले नुकसान किसानों के सम्मुख परमुख चुनोतियों के रूप में बिद्वान है इससे किसानों की आयक कम रहती है तता समग्र चेत्र विकास में बादा आती है मेरी सरकार पांच बरस के ब्यापक दिश्टकोन के साथ किर्सी चेत की पूरी छमता का दोहन करने के लिए परतिबद्द है मेरी सरकार समरिद कृिसिक नीती लागू करके उरिसा में करसी छेथ में परिवरत लाएगी इस नीती के तहाँ 31 सो रुपिय परति क्यूंटल के दर से धान की खरिद की जाएगी और डिबिटि के माद्यम से 48 घंटे के अंदर भुकतान किया जाएगी किसानों के आए में उलिखनी बिर्दी करने के लिए मेरी सरकार मुल स्रिंखलाओं, क्रिसी मसनी करान और फसल कटाई के बाद के बन्यादी डाचे पर ध्यान केंदित करेगी कटाई के बाद होने वाले नुकसान को कम करने और किसी उत्पादुकों को मुल बढ़ाने के लिए कोल्ड इस्टोरेज, सुईदाय, प्रसकरन इकाई और कुसल आपूर्ति सिंकला विक्सित की जाएगी किसानों को आदोनिक क्रिसी तकनीकों और मुल सबर्दन का परसिक्शन दिया जाएगी मंडियों को अनबंडार किसानों के विसराम ग्री तता गुदामों से उन्नत किया जाएगा यह हम उन्हें इन नाम से जोड़ा जाएगा मेरी सरकार, महिला, भुमीन, किसानों को प्रात्निक्ता, प्रिसी रिन सम्हितियों और बिढ़त छेट बोधिसी सम्हिती में नामंकन के लिए पुरसाइद करेगी सुप्फ सिचाई के लिए नवनिकरन उड़जा समाधनों के साथ तिसानों को ससक्त बनाने के लिए पी-एम किसूम योजना को पूरी तरह से लागू किया जाएगा सिचाई पर विसेज ध्यान दिया जाएगा ड्रिप सिचाई को बढ़ावा दिया जाएगा और बलंगीर, कला अंडी, बढ़गर और नुवापाला में एक बर्स के अंदर दस सिचाई परियोजना की सुरुआत कर उन्हें जल्द पूरा किया जाएगा मेरी सरकार स्रियन्न के उत्पादन और खपत को बलाने के लिए सार्थक कदम उठाएगी अरिवासी चेतरों में स्रियन्न की खेती को बढ़ावा देने एक मजबूत आपुर्ती स्रिंकला बनाना शरी अन्ण प्रसकरन सेंतरों के लिए सबसिड़ी परदान करना और सभी सरकारी केंटेणों, इसकूलों और संतानों में शरी अन्ण को सामील करना कुछ ऐसे कदम है जो उरिसा को भारत में स्री अन्ण का केंदर के रूप में अस्तापित करने और कूपोशन से परभावी डंग सी निवटने के लिए उठाए जाने चाहिए उरिसा की विसाल तट रेखा और मीठे पानी के संसाधनों के दिश्टिगत राज में मत्स पालन के विकास की आपार संभावना भी दिमाना है बरते बजार के बावजूद चुनोतिया बनी वी है गुनवत्तापुन मचली बीज तक सिमित पहुँच आपरियाप्त कोल्ड चेन इंफरास्ट्रक्चर और प्राणपिक पर्थाय बड़े पैमाने पर मत्स उत्पादन में बादा डालती है सरकारी पहल और तक्निकी परगती उडिसा के मत्स पालन को नई उचाई तक पहुचा सकती है मेरी सरकार मचली पकड़ने के बंदरगाओं और लेंडिंग केंद्रों का अधुनिकरन और कोल्ड वेयर हाउस और प्रसरन गिरों के लिए सबसेड़ी के पेस करके मचली पकड़ने के उद्दोग में करांती लाने ये तू पर्तिबद्ध है उडिसा में पसुधन परवंदन को बनाने के ब्यापक प्रियास में मेरी सरकार राज के बहमूल पसुधन की सुरक्चा के लिए मुबाइल पसुच चिकिस्ता क्लिनिक अस्तापिद करने के लिए पर्तिबद्ध है पसुधन पर्म चारा उत्पादन और चारा एकायों के अस्तापना के लिए सबसिटी देजाएगी इसके अत्रीक डेरी किसानों के सामने आने वाली चुनोतियों का समाधान करने के लिए और अधीक दुग संग्रा केंद्र तता दुग सितलन केंद्र अस्तापित करने के लिए OEMF ED को ससक्त किया जाएगा यहम दूद संग्रा के लिए लापकारी मुल सुनिचित किया जाएगा पोल्ट्री बकरी के मांस और अंडे कुद्पादन को बढ़ावा के लिए OEMF और महिला किसानों द्वारा पोल्ट्री फॉर्म बकरी पालन सुहर पालन और कलस्टर केती संचालन के स्थापना के लिए सबसिड़ी परदान की जाएगी इसके अतरीक मेरी सरकार उडिसा की देशी गाय और बकरों की नसलों जैसे रंबा, केपालन, मुल्यांकन और कोसन के लिए पुरसान परदान करके उनके संवर्दन को प्रात्मिक्ता देती है परतेक प्राचिन सास्त में महिलाओं को परिवार और समाज के स्थम में के रूप में सम्मानित किया गया है प्राचिन गर्ण्थों में महिलाओं की सिक्षा, स्वास्त और सम्मान के महत को रिखांकित किया गया तता रास्ट के भईज़ को आकार देने में इसकी भूमी का को सराय गया मेरी सरकार मातर सकती को सरोच सम्मान देती है तता उनकी भलाई परगती और सम्मान के लिए सद्धेयो पर्तिबद्द मेरी सरकार का लक्ष दोहजार सताइस तक उलिसा में पचीस लाख लखपती दीदी बनाना 23 सेतु स्वम साहता समू के लिए और दोगी कलश्टर अस्तापित करना यो मुतपाद विपन और परचार के लिए आवस्क सुधा और परबंद कराना मैला-उ दम्यों को प्रहड़ित करने के मेरी सरकार उन स्वम साहता समो को परुसाहद करेगी जुने ने स्वम को सफलता पुरवक recuperative किया संगटित और असंगटित दोनों छीतरों की मैला-चर्म-चारियों की साहता के लिए क्रेश सुधा को परुसाहिद करेगी तता कामकाजी मैलाओं के लिए जिला अस्तर पर छात्रावास अस्तापित करेगी मानव तसकरी के पिर्टों को संस्तागत साहता परदान करके उनका पुनरवास किया जाए बच्चों को भगवान का स्वरूप एवं राष्ट का भविस माना जाता उन्हें एक मजबूत और परवुद समा सुनिचित करने के लिए समगर विकास किया उसकता है मेरी सरकार राज के बच्चों को जोड़िया उडिसा के समरिद भविस की कुंजी है सरोत्तम सुईदा परदान के नहेतू परतिबद है मेरी सरकार ने बरस दोजार सताइस तक कूप वोसन को वस्ता कम करने का लग्च रखा इसके लिए मेरी सरकार की सोरा वस्त तक के सभी बच्चों को स्वास्त बरदक पूरक आहार और स्वास्त सेवा परदान करेगी उरिसा के सिक्षा पढ़ानी सिक्षकों की रिक्टियों गुनवत्ता पुन डिजिटल सिक्षन संदानों तता सिमित पहुँच और विशेश रिपसे लड़कियों के बीच उच ड्रपाउट दर्द जैसी अनेक चुन्दोतियों का सामना कर रही है हलाकि इसमें सुधार की काफी संबहोना है और मेरी सरकार उरिसा के सिक्षा परिदेश में ब्यापक बदलाव लाने के लिए पूरी तरह परतिबद्ध है सिक्षकों के परसिक्षन में निवेश ग्रामिन चेत्रों में डिजिटल बुन्यादी ढाचे का विस्तार और छात्रिविर्थी कारक्रमों से इन मुद्धों का समधान संबह है सभी के लिए उच्छ गुनवत्ता पुन सिक्षा को बढ़ावा दे कर अब उड़ी सा अपने उज्वल भविस की अपार संबहानों के द्वार खोलने के लिए तयार है मेरी सरकार राष्टिय सिक्षा नीती 2020 NAP 2020 के अनुरूप एक राजस्तरिय सिक्षा नीती लागू करेगी जिससे समग्र साइस्चनिक सुधारों के दिशा में तेजी से परगती सुनिश्चीत होगी इसमें उडिया भासा में कानुनी चिक्ष्टा और इंजिनिरिंग पार्ट करम परदान करना सामील है डिजिटल सिक्षा के परसार के लिए मेरी सरकार सरकारी स्कुलों में अत्यादुनी कंप्यूटर परुक्साला स्तापित करेगी परदोगों के सायोग से स्टीम विग्यान परदोगी की इंजिनिरिंग और गनीत सिक्षा पहल सुरू की जाएगी एन एपी ट्वंटी ट्वंटी के अनुरूप छटी खलसा से कोडिंग कच्षाएं सुरू की जाएगी मेरी सरकार इसकुलों में प्रामर्स केंदर स्तापित करेगी तथा कच्षा नौ सही कैरियर प्रामर्स की सुईदा परदान करेगी बर्स 2030 तक प्री प्राइमरी तथा प्राइमरी स्कूल में परतेग बच्चे की बुन्यादी, साक्षर्टा तथा संख्यात्मक सुनिचित करने के लिए भी सभी आगनबारीयों को नई पीडी की सक्षम आगनबारीयों में अपग्रेट किया जाएगा तथागन बारी कारकरताओं को सैच्छनिक संसादन बेक्ती एरपी बिनाने के लिए परसिक्षित किया जाएगा ताकि विप्री स्कूल अस्तर परसिक्षन परदान करने में सक्षम हो सके सिक्षकों की गुनवत्ता में सुधार के लिए मेरी सरकार सिक्षकों के परसिक्षन पदिती में सुधार करेगी सिक्षकों की सेवा पुष्टी तैनाती और कार अवंटन जैसे मामलों के लिए एक सक्षमता धाचा तयार किया जागा इसके अत्रीत परसिक्षन कारकरमों को सुभियोस्तित करने और कुरेटेड भूमी का अबिसिष्ट समागिरी परदान करने और इसकुली सिक्षकों के लिए नियमती परसिक्षनों का परदान करने तथा उनकी जवाब दही सुनिचित करने के लिए डिजिटल प्लेटफॉर् में बिक्सित किया जाएगा मेरी सरकार सभी महजूद और दोगिक परसिक्षन संस्थानों आई टी आई को अत्याधिक बुनियादी ढाचे और पाठकरम में सुधार के लिए अधोनिक बनाएगी तथा निर्वाद काऊसल विकास और रोजगार के आऊसर को सुगम बनाने के लिए सिच्छा जगत और बजार के बीच एक मजबूत संपर का स्नाफित करेगी उडिशा की स्वास्थ स्वास्थ सेवा बित्रन में बरा बदलाल आ सकते हैं तक्रीकी परगती और भड़ता निवेस उडिशा के लिए एक स्वास्थ भविस की कुंजी है इसके द्वारा मे स्वास्थ स्वा के बुन्यादी धांचे को ब्यापक पहलूं के माध्यम से प्रात्मिक्ता दी जाएगी मेरी सरकार उडिशा महिस्मान भारात परदान मंत्री जन अरोग जोजना लागू करने जा रही है जिसमें सभी उडिशा निवासियों जो पात रहे उनके लिए स्व जान रखते वे मेरी सरकार पटे गर्वती मैलाओं को उनकी पोशन संबन्दिया और सक्ताओं को पूरा करने के लिए विट्ये साहता परदान करेगी। तीन हजार नए डाक्टरों की निवक्ति की जाएगी। मेडिकल कॉलेजों में अतिरिक बेट लगा कर स्वास धांचे को मजबूत करेगी। परटेक CAC को अंतीन चोड़ तक स्वास परदान करने के लिए मोबाइल हेल्थ यूनीट के साथ जोड़ा जागा। तेलेसिमिया एंट्रेक्स और सिकल सेल एनिमिया जैसी अस्तानी बिवारियों से प्रित रोगयों की साहता के लिए मेरी सरकार जरुरत मन्द लोगों को बित्तिये साहता परदान करने के लिए धनरासिया वंटित करेगी। मलेड़ा के खिलाप हमारी लड़ाई में मेरी सरकार का लक्ष राष्टिये वेक्टर जनित रोक कारकरम तिरु करके 2030 तक उडिसा से इस बिमारी को खत्म करना है। उडिसा रोमांच की भूमी है और खेल उसमें एक है। यह उडिसा की संस्क्रिति का महत्पून हिस्सा है मेरी सरकार एक नई खेल नीती सुरू करने जा रही है। जिसमें गाउं के अस्तर से लेकर खेलाडियों के सायक पर सितिक तंत बनाने तक के लिए बुनियादी धाच और अपलप कराने पर ध्यान के अंदित किया जाएगा। पिसेवार, कोचिंग और मार्क दरसंद करने के एथलिटो को कोच और परस्किचन के लिए खेल अकादमी और नरसरी स्तापित की चाएगी। 8 से 17 बर्स की आई उक्याटति को परस्किचित करने के लिए खेल अकादमी बनाई जाएगी। इसके अत्रिक सभी सेवा निट खिलाडियों को कोच और एमपायर के रूप में सेवा निटती के बाद के केरियर के अवसरों में बदलाओ की सुधा के लिए अपस्रिलिंग और पर्मान परदान किया जाएगा। उडिसा देश का पहला राज था जिसे जान भूचकर भासाई अधार पर बनाया गया था। उडिसा इसमिता और उडिसा सोईवान की जड़े महान उडिसा लोगों द्वारा 1936 में एक अलग राज बनाने के लिए की गए संगर्स और बलदान से जूड़ी हुए। मेरी सरकार उडिसा असमिता को बढ़ावा देने, संदक्चित करने और उसका परचार परशार करने के लिए परतिबद्द है। सिक्षन के लिए बित्ती साहता भी परदान करेगी।